हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस special सी रेसिपी में मैं मास्टर शेफ की एक बहुत ही शानदार सी रेसिपी और टिप यूज करने वाली हूँ। दरअसल फ्रेंड्स, जब मैं अपने काम वगैरह से फ्री हो जाती हूँ तो थोड़ा बहुत टीवी देख लेती हूँ और जब मास्टर शेफ आता है तो उसका कोई एपिसोड मैं मिस नहीं करती। उसमें जो प्रियंका है, जिन्हें डेजर्ट क्वीन, केक क्वीन भी कहते हैं, वो मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मैं भी केक से ही जुड़ी हूँ। और अभी कुछ ही दिनों पहले मैंने उसमें एक टिप देखी थी जो कि मैंने सोचा इस बार मैं अप्लाई करके देखूँगी, क्योंकि मैं कई बार उस चीज़ को बनाने में गड़बड़ करती थी। तो आज वही को फॉलो करके आपके साथ मैं वो टिप शेयर करूँगी और आपको भी सजेस्ट करूँगी कि आप भी बिल्कुल वैसे ही उसे बनाएँ, देखिएगा आपका फर्क जो है आपको खुद नजर आएगा। तो आज बनाने जा रही हूँ मैं गार्लिक ब्रेड। बहुत दिनों से बच्चे डिमांड कर रहे थे, चैनल पर भी रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम गार्लिक ब्रेड या कोई नॉर्मल ब्रेड की रेसिपी शेयर कीजिए। तो जब मौका था तो मैंने सोचा जरूर ट्राई करूँगी। तो मैं यहाँ पर केक टाइम का ये जो garlicbreadpremix है वो यूज कर रही हूँ और इसके अंदर ये पूरा जो पैकेट है वो मैं डाल रही हूँ। इसी के अंदर एक और छोटा सैशे पैकेट मिला है मुझे, वो शायद यीस्ट का है, तो इसे भी मैं डाल देती हूँ। और इसके पैकेट पर वैसे सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, बट मैं आपको फिर भी यहाँ, अ, बताती भी जाऊँगी सो that आप एक ही बारी में अपना ये काम कर सकें। तो पूरा मिक्सचर मैंने इसमें डाल दिया है, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे सो that ये दोनों चीजें आपस में मिक्स हो जाएं। और मुझे इसमें खुशबू बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि इसमें बहुत सारी हर्ब्स वगैरह, गार्लिक पाउडर वगैरह पहले से ही मिला हुआ है, तो आपको कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है। बस इसमें जैसे इंस्ट्रक्शंस लिखा है आपको बटर और थोड़ा सा गर्म दूध डालना है सो that इसके अंदर जो यीस्ट डाला है वो एक्टिवेट हो जाए। तो बीच में मैंने थोड़ी सी कैविटी बनाई है और उसमें डेढ़ टेबल स्पून पिघला हुआ बटर डाल दिया है। आप रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं, बट बटर से इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अब इसके अंदर मैंने वन फोर्थ कप तेज गर्म दूध डाला है सो that इसके अंदर जो यीस्ट है वो एक्टिवेट हो जाए। और बस इसी चीजों से अब मैं इसे थोड़ा सा गूंद लूँगी और उसके बाद जो भी चाहें आप दूध या पानी जैसे भी चाहें रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ डाल करके इसका एक सॉफ्ट आटे जैसा डो तैयार कर लें, जैसे हम रोटी वगैरह का बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो ये जो केक टाइम का प्रीमिक्स है ना, बहुत ही हेल्पफुल है फ्रेंड्स, कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं और हमारा काम फटाफट हो जाएगा। तो यहाँ पर धीरे धीरे देखिए मैं पानी डाल रही हूँ, जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं बिल्कुल वैसे ही गूंदना है। तो हमें क्या करना होता है फ्रेंड्स, कई बार ऐसी ऐसी चीजों के ऑर्डर आ जाते हैं, बच्चे डिमांड कर देते हैं कि ब्रेड बना कर दो या पाव बना कर दो, बट यीस्ट का काम जो होता है ना वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। कई बार तो एक्सपायर होने की वजह से वो काम करना छोड़ भी देती है। बट इस तरीके से जब हमारे पास सारी चीजें पहले से ही मिक्स हैं, हमें केवल बटर और दूध डालना है, तो काम बहुत आसान हो जाता है। और यहाँ पर इस देखिए डो को अब मैं क्या कर रही हूँ, अपने प्लेटफॉर्म पर रख करके गूंद रही हूँ इस तरीके से। और सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स ये है कि इसके अंदर आपको कोई भी नमक, मसाला, हर्ब्स जो होती हैं गार्लिक ब्रेड में या कोई फ्लेवर ऐड करने की भी जरूरत नहीं है, सारी चीजें ही इसके अंदर पहले से ऐड है। ये देखिए, और मुझे नहीं लगता फ्रेंड्स इसके जैसा कोई और प्रोडक्ट मार्केट में है, क्योंकि मैंने जब सर्च किए तो मुझे नहीं मिले। केक टाइम में मुझे ये मिला तो फटाफट मैंने इसे मंगाया। और अभी देखिए धीरे धीरे लगभग तीन से चार मिनट आपको इसे अच्छे से गूंदना है, बहुत ज्यादा देर नहीं गूंदना, हल्का सा ये जुड़ जाए।
तो यहाँ पर हमारा ये जो आटा है वो अच्छे से गूंद गया है। अब बारी आती है इसको रेस्ट देने की, क्योंकि जब तक ईस्ट जो है एक्टिवेट होकर इसको फर्मेंट करके फुला नहीं देगी, हमारा काम नहीं आगे बढ़ सकता। तो यहाँ पर देखिए आटे को अच्छे से मैंने जोड़ लिया है और किसी भी स्टील के बर्तन में या कांच के बर्तन में प्लास्टिक का आप अवॉइड कीजिएगा। अब थोड़ा सा उसके नीचे बटर या ऑयल लगा लीजिएगा और फिर इस आटे को रख करके कहीं भी घर में जहाँ पर गर्म जगह हो वहाँ एक घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। और अभी मैं आपको एक टिप भी बताऊँगी कि कहाँ आप इसे रख सकते हैं। तो यहाँ पर एक दूसरी चीज की रेसिपी भी चल रही है जिसकी वीडियो नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर करूँगी, बट अब इसको हम गर्म जगह पर रखते हैं। तो देखिए टेम्परेचर अभी बहुत ज्यादा गर्म अगर आप शाम के समय बना रहे हैं तो नहीं मिलेगा। तो जो घर में हमारे इन्वर्टर होता है ना, उसके स्टेबलाइजर पर या फ्रिज के स्टेबलाइजर पर अगर आप रखेंगे तो ये काम फटाफट हो जाता है। तो जब तक मेरे वो आटा जो है वो फर्मेंट हो रहे हैं, हम इसकी आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर एक बाउल में मैंने लगभग चार से पांच टेबलस्पून पिघला हुआ बटर डाल दिया है। इसके अंदर थोड़े से मैं हरा धनिया को कट करके डाल रही हूँ। आप कोई भी हर्ब्स वगैरह है तो वो डाल सकते हैं, बट धनिया से बहुत ही ज्यादा टेस्टी और लुक बहुत अच्छी आती है, तो आप इसे ही डालिएगा। अब ये गार्लिक ब्रेड है तो इसमें वन टीस्पून बारीक कटा हुआ मैंने लहसुन यानी कि गार्लिक भी डाल दिया है। और मेरे पास ना फ्रेंड्स कुछ ऑरिगेनो था जो मैं सैंडविच वगैरह में बच्चों को डाल करके देती हूँ, तो वो भी मैंने हाफ टी स्पून डाल दिया है, अच्छे से कर लिया है मिक्स। और हमारा ये जो बटर का मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। तो इसको भी साइड में रख देते हैं और अब हम एक घंटे का वेट करते हैं ताकि हमारा जो आटा है वो बढ़िया से फूल जाए। तो यहाँ पर एक घंटे बाद जब मैंने अपने आटे को देखा तो देखिए कितना फूल करके बढ़िया से राइज हो गया है। तो अगर आपका इस तरीके की कंडीशन में ये आटा ना आए तो समझ लीजिएगा आपकी फिर गार्लिक ब्रेड उतनी इफेक्टिव और अच्छी फूली हुई नहीं बनेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने पंच जब मारा है तो इसमें से जो हवा है वो रिलीज हुई है, इसका मतलब ये बढ़िया से हमारा फर्मेंट होके फूला है। हमारी जो गार्लिक ब्रेड है उसमें अच्छी जाली पड़ेगी और वो बहुत ही सॉफ्ट टेक्सचर वाली बनेगी। अब क्या है, फिर से इसको एक से दो मिनट तक हमें गूंदना है ऐसे ही प्लेटफॉर्म पे। बहुत ज्यादा कोई ऑयल या बटर लगाने की जरूरत नहीं है, आपको इतना सॉफ्ट आटा भी नहीं लगाना है कि आपके हाथों में ये चिपके। जैसे रोटी का आटा होता है बिल्कुल आपको वैसे ही लगाना है। अब ये जो हमारा आटा है इसको मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ ताकि मेरी दो परफेक्ट साइज की गार्लिक ब्रेड बन जाए। आप तीन भी बना सकते हैं बट साइज थोड़ा छोटा आ जाएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं अंदर का टेक्सचर कितना बढ़िया है। और अब मैं फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई करने वाली हूँ सोनी पर आने वाले मास्टर शेफ के एक सुपर डुपर पिज्जा एपिसोड की सुपर डुपर ट्रिक। तो उसमें फ्रेंड्स जब सारे कैंडिडेट एक बड़ी से किचन में गए थे जहाँ पर शेफ मासिमो बोका जो कि वहाँ के ओनर थे, वहाँ के बहुत बड़े शेफ हैं, उन्होंने नयन ज्योति को जो टिप दी कि कभी भी आप पिज्जा का या ब्रेड का डो स्प्रेड करें तो बेलन या रोलर यूज ना करें, उससे उसका टेक्सचर उतना अच्छा नहीं आता, इफेक्टिव नहीं आता। तो हमेशा फिंगर्स या फिर इस तरीके से हथेली से ही स्प्रेड करके उसे फैलाएं। तो यहाँ पर वही टिप मैं फॉलो कर रही हूँ। पहले मुझे भी ये नहीं पता थी और मैं भी बेलन से बेल देती थी पिज्जा वगैरह के इस तरीके के डो को, और ताकि शेप गोल आ जाए। बट उस एपिसोड को देखने के बाद मैंने बिल्कुल वैसे ही किया और रिजल्ट वाकई में बहुत अमेजिंग आया। अभी आप लास्ट में देखिएगा। तो वो कहते हैं ना फ्रेंड, जो जिस काम में परफेक्ट होता है बारीक से बारीक चीज वही हमें सिखा सकता है। और अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, ब्रश की मदद से ये जो बटर का मिक्सचर है ना उसको मैं अपने इस गार्लिक ब्रेड के बेस पर अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी। मेरा बटर यहाँ पर पिघला हुआ है बट हल्का सा जमा लेंगे ना तो आराम से ब्रश की मदद से आप लगा पाएँगे, बट कोई बात नहीं, ऐसे भी हमारा काम हो जाएगा। तो अच्छे से स्प्रेड करने के बाद अब इसमें आपको मोजरेला या जो पिज्जा चीज आती है वो अच्छे से ग्रेट करके डालनी है, बट मेरे पास नॉर्मल चीज ही है तो मैं वही इस पर ग्रेट कर रही हूँ। तो ग्रेटर की मदद से डायरेक्ट आप इसी के ऊपर ग्रेट कीजिएगा सो that अच्छे से इस पर ये चली जाए। और जितनी आपको फ्रेंड्स चीज डालनी है आप उतनी डाल सकते हैं। कोई फिलिंग अगर इसके अंदर डालनी है जैसे ऑरिगेनो या जेलपिनो आपके पास है, पिज्जा वगैरह में आप डालते हैं, या ऑलिव्स हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ऑरिगेनो स्प्रेड कर रही हूँ। और, और आज ना फ्रेंड्स मेरे पास चिली फ्लेक्स जो थे वो खत्म हो गए थे, तो मैंने क्या किया, अपना फ्रिज खोला और उसके अंदर छोटे छोटे सैशे रखे थे। एक्चुअली जब हम डोमिनोज वगैरह जाते हैं कभी तो वहां पर जो ये ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स के जो पैकेट्स मिलते हैं ना, वो जो बच जाते हैं वो उन्हें हम घर ले आते हैं। भाई पैसा दिया है वेस्ट क्यों करना, तो ये काम आ जाते हैं कभी-कभी सैंडविच में बच्चों के डालने में। तो आप क्या करते हैं, उनका छोड़ आते हैं या ले आते हैं, जरूर कमेंट करके बताइएगा। और अभी मैंने क्या किया है, जो आधे पर मिक्सचर डाला था दूसरे वाले हाफ को उसके ऊपर रोल कर दिया है और थोड़ा सा उंगली की मदद से उसको चिपका दिया है, सो that जब ये बेकिंग में जाए तो ये खुले नहीं। और थोड़ी सी डिजाइन बनाने के लिए मैंने क्या किया है, फॉर्क लिया है, कांटे वाला चम्मच, और उसकी मदद से मैं यहाँ कॉर्नर पर प्रेस करके डिजाइन बना रही हूँ। और जब मैं ये कर रही थी ना तो मेरा छोटा बेटा आके पास बोला कि मम्मा आप क्या फिर से बड़ी वाली गुजिया बना रही हो, क्योंकि अभी थोड़े दिनों पहले ही मैंने होली पर गुजिया बनाई थी और उसकी भी शेप ऐसी ही होती है। तो मैंने बोला हाँ ये गुजिया ही है बड़ी वाली, लेकिन नमकीन मिलेगी आपको। खैर ये तो बच्चों की बात हुई। अब मैं फ्रेंड्स क्या कर रही हूँ, गार्लिक ब्रेड के ऊपर ना थोड़े से कट के मार्क्स बना रही हूँ। हमें कट नहीं करना है, जस्ट मार्क बनाना है, सो that जब ये बेक हो जाए तो हम इसे इजिली इसी शेप में कट कर सके। और अब इसके ऊपर जो बटर का मिक्सचर हमारा बचा हुआ है वो भी अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। वैसे जितना मैंने बटर बनाया था ना मिक्सचर, वो इसी में यूज हो गया है, तो थोड़ा सा और अब बनाना होगा क्योंकि अभी दूसरा वाला ब्रेड भी तैयार करना है। तो अच्छे से बिना किसी कंजूसी के मैंने ऊपर भी बटर बढ़िया से स्प्रेड किया है और अंदर भी अच्छे से डाला है। तो ये हो गई है हमारी गार्लिक ब्रेड की स्टफिंग और उसका बेस रेडी। बस अब इसको बेक करना है, लेकिन तुरंत इसको बेक करने नहीं डालना है, थोड़ा सा इसे फिर से फूलने के लिए हम छोड़ेंगे। और ऊपर से मैं थोड़ी सी सीजनिंग कर दूंगी ऑरिगेनो से, चिली फ्लेक्स से, या आपके पास जो भी मसाला हो आप इस पर डाल सकते हैं। आप मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं, चाट मसाला डाल सकते हैं, आपके ऊपर है टोटली जैसे आप अपनी गार्लिक ब्रेड में टेस्ट देना चाहें। तो मैंने जो जो मेरे पास था अवेलेबल वो सारा इस पर स्प्रिंकल कर दिया है। और अब इसको हम अपनी बेकिंग ट्रे में सेट कर देंगे लगभग 10 मिनट के लिए, और उसके बाद हम अपने प्रीहीटेड ओवन में इसे बेक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने ओवन की ट्रे ली है और इसके अंदर मैं ये जो ऑडी का इको बेक बेकिंग पेपर आता है ना वो सेट करूंगी। इससे क्या होगा, हमारी ब्रेड जलेगी नहीं, आराम से हम उसे उठा पाएंगे और बिल्कुल भी वो स्टिक नहीं होगी। तो यहाँ पर इसका जो ये कटर होता है इसी की मदद से मैं इसे कट कर लेती हूँ। और जितनी बड़ी आपकी बेकिंग ट्रे हो आप उस हिसाब से अपना बेकिंग पेपर लीजिएगा।
तो यहाँ पर इसे अच्छे से मैंने सेट कर लिया है और अब हम इसके ऊपर अपनी शिफ्ट करेंगे गार्लिक ब्रेड जो हमने अभी बना करके रेडी की है। तो बहुत ही सावधानी से इसे उठाइएगा, कहीं भी कोई स्टफिंग या इसकी फिलिंग गिर ना जाए। और एक साइड में मैं इसे प्लेस कर दूँगी क्योंकि दूसरी साइड अभी हमारी दूसरी गार्लिक ब्रेड भी आएगी। ये देखिए कितने बढ़िया से मैंने इसे उठा लिया है और ये मैंने कर दी प्लेस। इसको साइड में रख देते हैं और जो दूसरा हमारा आटे का पीस बचा हुआ है उसको भी वैसे ही स्प्रेड करते हैं। तो ये देखिए केवल उंगलियों की मदद से मैंने इसे स्प्रेड किया है। फिर से थोड़ा सा बटर का मिक्सचर मैंने बनाया, धनिया डाला, उसमें गार्लिक डाला और अभी बटर मैं पिघालना भूल गई, जैसा वो रूम टेम्परेचर पर था वैसे ही ले लिया। फटाफट से चीज स्प्रेड करी और मेरे बच्चे थोड़ी सी मिर्ची कम खाते हैं तो इस बार मैं इसमें चिली फ्लेक्स वगैरह कम डालूँगी क्योंकि फिर वो खा नहीं पाएँगे और मेरी मेहनत सारी वेस्ट हो जाएगी। तो यहाँ थोड़ा सा ऑरिगेनो मैंने स्प्रिंकल किया है, चिली फ्लेक्स थोड़ा ही डाला है नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। और इसको मैंने फिर से फोल्ड कर दिया, हाथों से स्टिक कर दिया और फॉर्क की मदद से ठीक वैसे ही डिजाइन बनाएँगे। तो बड़ी बेटी और हम तो थोड़ी बहुत मिर्ची खा लेते हैं बट छोटे वाले दोनों नहीं खाते हैं तो ये उनकी हो जाएगी और बड़ी वाली में से हम शेयर करेंगे। तो इस तरीके से देखिए इस पर डिजाइन भी बना ली है, चाकू की मदद से जैसे पहले कट के मार्क्स बनाए थे वो भी बना लिए हैं और ये हमारी गार्लिक ब्रेड दूसरी वाली भी फटाफट रेडी हो गई है। चलिए इसको भी शिफ्ट कर देते हैं अपनी बेकिंग ट्रे पर। और इस ब्रेड के ऊपर भी मैंने बटर का मिक्सचर, थोड़ा सा ऑरिगेनो लगा दिया है और इसको भी शिफ्ट कर देंगे अब हम अपनी बेकिंग ट्रे पर। और अब इसे 10 मिनट ऐसे ही छोड़ेंगे और तब तक हम अपना ओटीजी प्रीहीट करेंगे। तो यहाँ पर आज मैं अपने बजाज के ओटीजी में इसे बेक करने वाली हूँ क्योंकि ये जो बड़ी वाली बेकिंग ट्रे है वो इसी में अच्छे से सेट होगी। तो यहाँ पर मैंने ओटीजी को पहले से ही प्रीहीट कर लिया है। 150 से 180 डिग्री पर अपने ओटीजी के साइज के हिसाब से बेक कर सकते हैं। छोटा ओटीजी है तो टेम्परेचर कम लगेगा, बड़ा ओटीजी है तो टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा लगेगा। तो मेरे साइज के हिसाब से मैंने 170 डिग्री पर इसको 16 मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ दिया है और तब तक मैं अपने दूसरे काम में लग गई। एक दूसरी रेसिपी भी मेरी चल रही थी जिसका वीडियो नेक्स्ट आपको मिलेगा। और यहाँ पर देखिए करीबन 16 मिनट के बाद मेरी गार्लिक ब्रेड जो है वो बढ़िया से रेडी हो गई। इस वाले ओटीजी में कोई ऊपर की रॉड को ऑन ऑफ करने का सिस्टम नहीं है, वो ऑटोमेटिक है। तो यहाँ पर देखिए मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी और मेरी गार्लिक ब्रेड परफेक्टली बेक हो गई है। अब इसको निकाल करके अच्छे से थोड़ा सा ठंडा करेंगे, बट उससे पहले इसके ऊपर ना थोड़ा सा बटर लगा देंगे सो that test और अच्छे से आए। वैसे आपने अगर अच्छे से पहले लगाया है तो कोई जरूरत नहीं है, बट ऐसे ना ड्राई सा थोड़ा टेक्सचर लगता है, इससे थोड़ी शाइनिंग आ जाती है। तो मैं दोनों पे ही थोड़ा थोड़ा बटर लगा देती हूँ। तो लुक वाइज तो फ्रेंड्स हमारी गार्लिक ब्रेड बहुत ही जबरदस्त बनी है, मतलब देख के ही मुंह में किसी के पानी आ जाए, आप लोगों के भी आ रहा होगा, जरूर बताइएगा। और यहाँ पर देखिए थोड़ी सी सर्विंग मैंने की है, वैसे तो ये किसी का ऑर्डर नहीं है, घर में ही देना है, बट थोड़ा आपको अच्छे से दिखा पाऊँ प्रेजेंटेशन, उसके लिए मैं इसे ये देखिए आपको दिखा देती हूँ। नीचे का भी टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन क्रिस्प ब्राउन कलर आया है और कुछ भी तामझाम नहीं है फ्रेंड्स। तो जरूर इस प्रीमिक्स को मंगाइएगा। और अभी मैं आपको ना इसको कट करके भी दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसी है। मैंने तो नॉर्मल चीज डाला था, अगर आप पिज्जा वाला या मोजरेला डालेंगे ना तो जो खींचने वाला चीज होता है वो भी आपको मिलेगा, बट मेरे पास जो अवेलेबल था मैंने वो डाला है। और जो मार्क्स हमने बनाए थे ना, अब मैं केवल उन्हीं पर चाकू को थोड़ा प्रेस कर रही हूँ और ये बढ़िया से कट हो गई है।
और लीजिए हमारी बढ़िया, मतलब मैं तो कहूँगी बाजार से भी ज्यादा बढ़िया टेस्टी गार्लिक ब्रेड रेडी हुई है। और जब मैंने अपने बच्चों को दिया ना, वो बोले कि मम्मा ये गार्लिक ब्रेड तो जो वहां मिलती है ना डोमिनोज में, उससे भी टेस्टी है। यकीनन उन्होंने ऐसा कहा। वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि सारे ऐसे टूट के पड़े कि ऐसा फैलाया कि मैं वो दिखा नहीं सकती थी आपको। ये देखिए कितनी बढ़िया टेक्सचर वाली हमारी गार्लिक ब्रेड रेडी हुई है। दूसरी वाली भी ऐसी रेडी हुई है। ये देखिए दोनों साइड से बढ़िया बेक हुई है। इस पर मैंने थोड़ा चिली फ्लेक्स वगैरह कम डाला था तो ये रेड नहीं दिख रही है, बट टेक्सचर में इसकी भी कोई कमी नहीं है और इसे भी मैं कट कर रही हूँ। तो अब से जब भी आपके बच्चे इस तरीके की चीज़ों की डिमांड करें, आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल से अपने आटे को बनाइए, सब कुछ उसमें पहले से ही मिला हुआ है और बढ़िया टेस्टी टेस्टी गार्लिक ब्रेड बाजार स्टाइल वाली अपने बच्चों को दीजिए। भाई मेरे बच्चे तो बहुत खुश हुए और मैं इस प्रीमिक्स को और मंगाने वाली हूँ। जब भी उनका मन करेगा मैं फटाफट उन्हें दे सकती हूँ और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ऑयल फ्री है, मतलब फ्राइड नहीं है, तो वैसे भी चीज़ अच्छी हो जाती है। और बन गई है तो अब इसे टेस्ट करके भी दिखाती हूँ।
मतलब बहुत ही क्रिस्पी एंड खस्ता गार्लिक ब्रेड है। बच्चे शोर मचा रहे हैं, हमें भी चाहिए, हमें भी चाहिए।
वाकई में फ्रेंड्स मेरी बोलती बंद हो गई, इतनी टेस्टी गार्लिक ब्रेड बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और ये वीडियो, ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, Taramadhu diaries Instagram Facebook पर भी प्लीज प्लीज फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मिलेंगे कल, बहुत ही बढ़िया नई सी रेसिपी लाने वाली हूँ कल, तो जरूर देखिएगा। Bye bye, take care.